नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Technical Shiva Dj House पे। मैं Harish Shiva technical DJ house channel से आपका स्वागत करता हूँ। आज हम आपके लिए लेके आए हैं ढाई सौ तीन सौ वाट जो amplifier आता है उसका डिटेल में रिव्यू। और ये काफ़ी नाम से आता है, इसको मोस्टली ahuja मॉडल बोले जाते हैं। ahuja के टाइप का ही होता है। ये B R C Batra radio corporation की तरफ से amplifier है और काफ़ी अच्छा amplifier आता है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस amplifier में क्या-क्या फीचर होते हैं, कैसे क्या काम करता है और कितने speaker, कितने ट्रम्पलेट इस पर चला सकते हैं। ये इको भी है इसमें, ब्लूटूथ, पेन ड्राइव सारे फीचर्स होते हैं। तो आइए इसका डिटेल में रिव्यू करते हैं। ये है <clears throat> ये एक 300 वाट का amplifier बना रखा है। मोस्टली 250 वाट आता है, लेकिन इस कंपनी ने थोड़ा पावरफुल amplifier बनाने के लिए इसके वाटेज 300 कर रखे हैं। यह इसका ऑन ऑफ स्विच होता है। ऑन ऑफ स्विच के जस्ट ऊपर लाइट इंडिकेटर है, उसके ऊपर ओवरलोड का एक इंडिकेटर और दे रखा है। जब भी amplifier ओवरलोड होता है तो ये इंडिकेटर ग्लो कर जाता है। इसके ऊपर आप देख पा रहे होंगे ट्रम्पलेट और speaker के लिए टोन दे रखा है। इसको ट्रम्पलेट पे रख करेंगे तो ट्रम्पलेट या जो एल एम टी ड्राइवर यूनिट वगैरह चलने के लिए होता है उस पर बेस कट हो जाता है। speaker पे चलता है जब बेस साथ में आता है। तो ये स्विच amplifier के बेस को कट ऑफ करने के लिए होता है बेसिकली। ये इसका पेन ड्राइव ब्लूटूथ का पार्ट होता है, यहाँ पेन ड्राइव यूज होता है। ये नेक्स्ट फॉरवर्ड के स्विच मेनू से अपन इसका एक्जुलरी, ब्लूटूथ और ये जो, अ, यूएसबी सारा यूज़ कर सकते हैं। ये इको के लिए ऑन ऑफ होता है, इको ऑन ऑफ स्विच दिया हुआ है। इसके जस्ट पास में आप देख रहे होंगे रिपीट और डिले इको का स्विच है। ये वाले दोनों स्विच से इको कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ इधर इसमें मास्टर मेन वॉल्यूम आ गया amplifier का, ये ट्रेबल और ये बेस के लिए। ट्रेबल बेस आप सब जानते ही हैं क्या काम आता है। ये ट्रेबल झंकार के लिए और ये बेस धमाके के लिए। इसी तरह ये दो एक्जुलरी हो गए, एक्जुलरी 1 और एक्जुलरी 2। एक्जुलरी कोई भी फ़ोन से या पीछे मिक्सर से आवाज़ लेते हैं तो पीछे मशीन में इनपुट होता है। अभी वीडियो के लास्ट में आपको दिखाएंगे पीछे के इनपुट, तो उन इनपुट से इसमें एक्जुलरी से आप प्ले कर सकते हैं। बाकी ये 6 माइक दिए हुए होते हैं amplifier में और ये 6 माइक का 6 पिन होता है। जिस पिन में अपन माइक लगाएंगे उसी के ऊपर के माइक के टोन से इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो ऐसे 6 1 2 3 6 करके 6 माइक होते हैं। ये दो जो है लास्ट वाले 4 और 6, इसमें ए यू एक्स और माइक होता है। तो जब ए यू एक्स चलाना होता है, एक्जुलरी अपन को चलाना होता है तो एक्जुलरी पे स्विच को रखेंगे और माइक चलाना होता है तो माइक पे इसको स्लाइड कर देंगे, ये माइक पे आ जाता है।
amplifier के ऊपर से काफ़ी कूलिंग के लिए इन्होंने नेट जाली सा बना रखा है कि amplifier का टेम्परेचर नहीं आए। तो ये काफ़ी इसका ध्यान रखा गया है, इसको काफ़ी मजबूत कैबिनेट बना हुआ है और amplifier पे कूलिंग रहे इसके लिए इसको ऊपर से जाली दिया हुआ है। अब आप देख पा रहे होंगे amplifier का बैक पार्ट। बैक पार्ट में हम आपको बताएं, ये ओवरलोड का रीसेट स्विच है। ये एक तरह से फ्यूज के जैसे काम करता है, ये फ्यूज है। amplifier में शॉर्ट सर्किट होने पर ये रीसेट स्विच बाहर आ जाता है। ये पावर 220 वोल्ट पावर के लिए लीड है, काफ़ी अच्छा मजबूत लीड बना रखा है। इसके पास में 24 वोल्ट बैटरी से भी ऑपरेट हो सकता है। ये 24 वोल्ट बैटरी का सॉकेट दिया हुआ है, प्लस माइनस। इसके आगे मेड इन इंडिया ब्रांडिंग करी हुई है, कॉमन 70 और 100। ये एल एम टी ड्राइवर के लिए होता है। बहुत से लोगों का सवाल होता है कि एल एम टी ड्राइवर कहाँ चलता है, तो ये बैक सॉकेट पे लोग गलत कनेक्शन करते हैं। हमेशा एल एम टी ड्राइवर का कॉमन पे ब्लैक तार और 100 वोल्ट पे लाल तार का कनेक्शन होता है। तो ये एल एम टी ड्राइवर के लिए हमेशा लाल सॉकेट का यूज़ करें। speaker चलाने के लिए कॉमन 4 और 8 ओम का यूज़ होता है। अगर सिंगल speaker आप चला रहे हैं तो कॉमन और 8 ओम पे लगेगा और एक से अधिक speaker चला रहे हैं तो 4 ओम पे कनेक्शन लगेगा। अब इसके इनपुट्स देख लेते हैं एक बार अपन। दो पिन इसमें एक्जुलरी की दे रखी है, जो अभी अपने लास्ट में शुरू में बताया आपको कि सामने A U X one A two के जो टोन है तो मोबाइल से मिक्सर से कैसे भी अपन आवाज़ देते हैं तो ए यू एक्स में देख के अपन चला सकते हैं। ये डायरेक्ट मशीन का इनपुट है, तो तीन इनपुट हो गया इस amplifier में, दो एक्जुलरी एक लाइन इन। इसमें और इसमें फ़र्क आपको बताते हैं कि आप लाइन इन में करके कोई इनपुट दे के चलाएंगे तो amplifier का ट्रेबल बेस का टोन काम नहीं करेगा, एक फिक्स वॉल्यूम पे ही काम चलता रहेगा। और इस पे आप वेरिएबल टोन ट्रेबल बेस काम में ले सकते हैं। ये दूसरा amplifier कनेक्ट करने के लिए होता है दो, प्री आउट और लाइन आउट। प्री आउट में थोड़ा सा सिग्नल बढ़ के मिलता है और इसमें नॉर्मल सिग्नल आता है। तो ऐसे ही डिटेल में जानकारी भरी वीडियो के लिए हमेशा जुड़े रहिए Technical Shiva DJ House पे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। धन्यवाद दोस्तों।